उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय की योग की कक्षा में मैं नीता द्योलिया आपका हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया हैं। आज के योग की कक्षा में प्राणायामों का अभ्यास हम करेंगे। प्राणायाम के अभ्यास से पूर्व कुछ सामान्य नियम। यह अभ्यास सुबह के समय स्वच्छ स्थान पर किया जाए, वह ऐसे स्थान पर किया जाए जहाँ पर प्रदूषण ना हो, प्रदूषण रहित वातावरण हो, स्वच्छ व शांत वातावरण रहे। ध्यान रहे, प्रातःकाल के समय अभ्यास संभव ना हो तो सूर्यास्त के बाद भी आप अभ्यास कर सकते हैं। अभ्यास काल के दौरान आपके वस्त्र ढीले व सुविधाजनक रहें। तुरंत स्नान या भोजन ना करें। अभ्यास काल के बाद कम से कम आधे या एक घंटे का समय आपको देना है। तो आइए इसी के साथ साथ प्राणायाम की कक्षा से पूर्व कुछ सामान्य बातें हमें ध्यान में रखनी है जो प्राणायाम के समय उपयोगी होती हैं। प्राणायाम प्राणों का विस्तार इसमें आप करते हैं, जिसमें डिफरेंट टेक्निक्स के साथ इनहेलेशन और एक्सहेलेशन आपका रहता है। वो आपको विधिपूर्वक बताया जाएगा किस प्रकार से करना है। ध्यान रहे, अभ्यास काल के दौरान आप श्वास ले रहे हैं तो श्वास लेना पूरक कहलाता है। रेचक श्वास छोड़ना, कुंभक श्वास रोकना, दो प्रकार से आप करेंगे। श्वास भीतर रोकते हुए अंतः कुंभक, श्वास बाहर रोकते हुए बाह्य कुंभक। तो इन बातों के साथ इन्हें ध्यान में रखते हुए हम आज अभ्यास करेंगे। अभ्यास क्रम में है चंद्रभेदी प्राणायाम और भस्त्रिका प्राणायाम, जिनकी विधि लाभ सावधानी की चर्चा हम कक्षा में करेंगे। तो आइए अभ्यास प्रारंभ करें। पहला अभ्यास चंद्रभेदी प्राणायाम का करेंगे। चंद्रभेदी प्राणायाम चंद्र नाड़ी द्वारा किया जाने वाला अभ्यास। सबसे पहले प्राणायाम के अभ्यास के लिए किसी भी ध्यानात्मक आसन की स्थिति में आकर आप बैठें, जिसमें भी आप लंबे समय तक बैठ सकते हैं। ध्यान रहे, हमेशा ऐसे आसन का चयन करें जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा सहज और रिलैक्स आप रहें। कमर गर्दन आपकी सीधी रहे। प्राणायाम के पूरे अभ्यास के दौरान आपकी कमर ना झुके। आंखें आपको बंद रखनी है। दोनों हाथों को चिन्ह मुद्रा की स्थिति में लेकर आएं। चंद्रभेदी प्राणायाम के अभ्यास के लिए दाएं हाथ की नासिका मुद्रा बनानी है। नासिकाग्र मुद्रा बनाएंगे। अपनी इंडेक्स फिंगर, मिडल फिंगर को आईब्रो सेंटर के ऊपर रखते हुए राइट नॉस्ट्रल के ऊपर आपका थंब, लेफ्ट नॉस्ट्रल के ऊपर रिंग फिंगर आपको रखनी है। चंद्र स्वर से आपको श्वास भरनी है, अर्थात बाईं नासिका द्वारा श्वास को अंदर भरें, दाईं नासिका को बंद रखें।
बाईं नासिका को बंद करें। यथासंभव जितनी देर आप श्वास भीतर रोक सकते हैं अंतर कुंभक करें। व पुनः धीरे से रिंग फिंगर हटाते हुए बाईं नासिका से श्वास छोड़ें। इस प्रकार से यह आपका एक चक्र हुआ। अभ्यास को जारी रखेंगे। दूसरा चक्र बाईं नासिका से श्वास भरते हुए अंतर कुंभक करें, श्वास को भीतर ही रोकें। व पुनः बाईं नासिका से श्वास को बाहर छोड़ना है। तीन से पांच चक्र पूरे करेंगे। प्रारंभ के अभ्यास में यदि श्वास रोकने में समस्या है, असहजता महसूस होती है, तो सामान्य अभ्यास भी किया जा सकता है। धीरे-धीरे अभ्यस्त होने के बाद आप अंतर्कुंभक कर सकते हैं। इस प्राणायाम में अभ्यस्त होने के बाद आप थोड़ा सा अभ्यास को और कठिन कर सकते हैं, इसका स्तर आप बढ़ा सकते हैं। अंतिम चक्र आप पूरा करेंगे। धीरे से वापस आएंगे। उच्च स्तर के अभ्यास में आप देखेंगे किस प्रकार से आपको करना है, जिसमें आप चंद्रभेदी प्राणायाम के अभ्यास में अंतर्कुंभक व जालंधर बंध, मूल बंध का अभ्यास करते हैं। एक बार एक चक्र बंधों के साथ पुनः दाएं हाथ की नासाग्र मुद्रा बनाएं। धीरे से बाईं नासिका से श्वास भरें। श्वास लयबद्ध हो, लंबी व गहरी हो। श्वास रोकते हुए मूल बंध, जालंधर बंध, अंतर कुंभक करेंगे। अपनी क्षमता अनुसार अभ्यास करें, जितनी देर आप रोक सकते हैं। असहजता होने पर पुनः वापस आएंगे। मूल बंध खोलते हुए, उड्डियान बंध हटाते हुए धीरे से गर्दन सामने लेकर आएंगे।
व बाईं नासिका से श्वास छोड़ते हुए आपका एक चक्र बंदों के साथ आप चाहें अभ्यास को बढ़ा सकते हैं। 10 से 15 मिनट आप इस अभ्यास को कर सकते हैं। धीरे से वापस आएंगे। दोनों हाथों को चिन्ह मुद्रा में। चंद्रभेदी प्राणायाम के अभ्यासों को करने के बाद इसके प्रभावों को महसूस करें। तो आइए चंद्रभेदी प्राणायाम के लाभों की चर्चा करें। जो व्यक्ति अधिक क्रियाशील होते हैं उन व्यक्तियों के लिए यह अभ्यास प्रभावी होता है। उच्च रक्तचाप वाले रोगियों के लिए यह अभ्यास लाभकारी होता है। यह अभ्यास एसिडिटी की समस्या को दूर करता है। साथ ही साथ अभ्यास करते हुए कुछ सावधानियां ध्यान में रखनी है। किन्हें यह अभ्यास नहीं करना चाहिए या सावधानी पूर्वक करना चाहिए। निम्न रक्तचाप वाले व्यक्तियों को यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। जिन्हें अधिक सर्दी जुकाम की समस्या रहती है वे इस अभ्यास को किसी योग प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में ही करें या कम से कम इसका अभ्यास करें। जो व्यक्ति अंतर्मुखी होते हैं या अवसादग्रस्त होते हैं उनको इसका अभ्यास कम करना चाहिए। यह अभ्यास चंद्र नाड़ी को एक्टिवेट करता है। इसी के साथ अगला अभ्यास भस्त्रिका प्राणायाम के लिए स्वयं को तैयार करें। भस्त्रिका प्राणायाम ऐसा अभ्यास है जिसमें आपकी लंग्स की कैपेसिटी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ होता है। आपको श्वास लेनी व छोड़नी होती है। सामने देखेंगे किस प्रकार से आपको यह अभ्यास करना है। आपको ध्यान में रखना है आपकी कमर गर्दन सीधी रहे। हाथों को चिन्ह मुद्रा में या सामान्य रूप से घुटनों के ऊपर आप रख सकते हैं, जैसे भी आप सहज महसूस करें। फोर्स के साथ, हल्के से फोर्स के साथ श्वास लेनी है। उसी प्रकार से श्वास छोड़नी है। ध्यान रहे श्वसन पूरा हो। श्वास लेते व छोड़ते हुए लोहार की धौंकनी के समान आवाज़ आती है, जिसमें हल्का सा फोर्स लगता है। हो सकता है प्रारंभ में आपको सहजता महसूस हो। आप श्वास लेते हैं तो हल्की सी आवाज़ आएगी। श्वास छोड़ते हुए लयबद्धता, धीरे से अभ्यास को विराम दे सकते हैं।
इस प्रकार से आप अभ्यास करते हैं। श्वास लेते हुए आपको उसे महसूस करना है, छाती को भरना है, लंग्स को कम्प्लीटली भरते हुए आपका उदर हल्का सा बाहर की ओर आता है। श्वास छोड़ते हुए लंग्स को बिल्कुल खाली करना है, जिससे आपका उदर अंदर की ओर जाता है। लगातार आपकी छाती व उदर भाग का मूवमेंट होता है। एक बार पुनः पाँच से दस आवृत्ति आप देखेंगे किस प्रकार आप करेंगे। लंग्स को भरते हुए आपका उदर का मूवमेंट अधिक से अधिक इनहेलेशन और एक्सहेलेशन। प्रारंभिक अवस्था में आपको थोड़ा असहजता महसूस होती है। धीरे धीरे चक्रों को बढ़ाया जा सकता है। धीरे से अंतिम चक्र पूरा करें। सामान्य स्थिति में आए। पूरी सजगता श्वास प्रश्वास पर। स्वयं को शारीरिक व मानसिक रूप से थोड़ा रिलैक्स करें। शरीर में बढ़ी हुई ऊर्जा को महसूस करें। भस्त्रिका प्राणायाम से होने वाले लाभ। यह अभ्यास शरीर के त्रिदोषों से उत्पन्न समस्याओं को दूर करता है। शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाकर कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर करता है। चयापचय दर में वृद्धि करता है। पाचन संस्थान को प्रभावित करता है। यह अभ्यास तंत्रिका तंत्र को मजबूत बनाता है। श्वसन तंत्र पर भी इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। यह अभ्यास आपके फेफड़ों की कार्यक्षमता को बढ़ाता है। अभ्यास को करते हुए कुछ सावधानियाँ। इस प्राणायाम का अभ्यास उच्च रक्तचाप, हृदय रोग, हर्निया, अल्सर या चक्कर आने वाले व्यक्तियों को नहीं करना चाहिए। यदि अभ्यास करते हुए घुटन, असहजता महसूस हो, चक्कर आए, अभ्यास को रोक देना चाहिए, शरीर को रिलैक्स कराना चाहिए। इसी के साथ प्राणायाम के अभ्यास के बाद आपने चंद्रभेदी का अभ्यास किया था, जो आपके शरीर में शीतलता प्रदान करता है। उसके बाद आपने भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास किया, जो आपके शरीर में ऊर्जा व गर्मी को बढ़ाता है। इसी के साथ साथ सामान्य स्थिति में शरीर में संचारित ऊर्जा को महसूस करें। दिव्य प्राण ऊर्जा को महसूस करें। धीरे से सामान्य स्थिति में सामान्य श्वास प्रश्वास। चिन्ह मुद्रा हटाते हुए दोनों हथेलियों को आपस में मिलाएं। तेजी के साथ रब करते हुए हथेलियों को गर्म करें। ऊर्जा उत्पन्न करते हुए आंखों पर लगाएं, चेहरे पर लगाएं, पूरे शरीर पर लगाएं। पूरे अभ्यास काल में आपकी आंखें बंद रहे। पुनः हथेलियों को रब करें। ध्यान रहे आपकी आंखें हथेलियों के भीतर ही खुलें। दोनों हथेलियों को आंखों के ऊपर रखें। धीरे से आंखें खोलते हुए हाथ हटाएं, नीचे की ओर देखें, सामने की ओर देखते हुए आसन रिलीज करेंगे। सामान्य स्थिति में आएं। दंडासन की स्थिति में पैरों को फैला लें, कंधों के बराबर दूरी। कमर को रिलैक्स करें, हाथों को पीछे की ओर ले जाते हुए आंखें सहजतापूर्वक बंद करें।